रबी सीजन में खाद की कोई कमी नहीं, उर्वरक मंत्रालय ने कहा, सभी राज्यों को जरूरत के अनुसार उर्वरक भेज रही केंद्र सरकार। नई दिल्ली, सरकार ने कहा कि चालू रबी सत्र के लिए देशभर में यूरिया और डीएपी सहित प्रमुख खाद पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं। जरूरतें पूरी करने के लिए आपूर्ति पर्याप्त मात्रा में की जा रही है। उर्वरक मंत्रालय ने शुक्रवार को कहा, कुछ मीडिया रिपोर्ट में त्रिची, तमिलनाडु और राजस्थान में खाद की कमी का दावा किया गया है। ऐसी खबरों में कोई तथ्य नहीं है। केंद्र सभी राज्यों को जरूरत के अनुसार खाद भेज रहा है। ये संबंधित राज्यों की जिम्मेदारी है कि वे जिलों में एवं राज्यों के पास बचा है यूरिया का 54.1 लाख टन और डीएपी का 12.33 लाख टन का स्टॉक उनके बीच बेहतर वितरण प्रणाली के जरिए उपलब्धता सुनिश्चित करें। मंत्रालय के मुताबिक देश में यूरिया, डीएपी, एमओपी, एनपीकेएस, एसएसपी खाद की उपलब्धता रबी सत्र की जरूरतों के लिए पर्याप्त है। राज्यों के पास यूरिया का चौवन दशमलव एक एक लाख टन और डाई अमोनियम फॉस्फेट डीएपी का बारह दशमलव तीन तीन लाख टन का पहले का बचा हुआ स्टॉक पड़ा है। एजेसी गेहूं की बुवाई पाँच प्रतिशत बढ़ी। गेहूं बुवाई का रकबा मौजूदा रबी सत्र में 18 नवंबर पिछले साल की समान अवधि के मुकाबले 15 प्रतिशत बढ़कर एक सौ एक दशमलव चार नौ लाख हेक्टेयर हो गया है। दलहन बुवाई के रकबे में गिरावट देखने को मिल रही है। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक दलहन की बुवाई का रकबा तिहत्तर दशमलव दो पाँच लाख हेक्टेयर रहा, जो एक साल पहले की समान अवधि में छिहत्तर दशमलव शून्य आठ लाख हेक्टेयर था। दलहनों में चना की बुवाई बावन दशमलव पाँच सात लाख हेक्टेयर में की गई।